Hello my dear students, कैसे हैं आप लोग और कैसी चल लिए आपके study? मैंसल के सब करेशना, your physics teacher and mentor आप लोगों के लिए एक बहुत ही urgent notice है जैसा आपने thumbnail में देखा, वैसे ही बहुत ही urgent notice है आप जो भी बच्चे नीट 2024 का examination देने वाले हैं सब भी बच्चे इसे ध्यान से सुनना, क्या NTA का कोई notice है? नहीं, क्या exam NMC conduct कराने वाला NTA को छोड़ के? नहीं, ये कोई official notification नहीं है बट आप सब भी बच्चे के लिए उससे भी जैदा important notice है ये है आपको आपके medical college तक पहुँचाने का notice कल संडे है और आप हर संडे को क्या करते हो? simply as usual जैसा आप पहले आपका routine रहते हैं वही follow करते रहते हैं बट इसको change करना है अगर आपको government college तक जाना MBBS seat लेना है तो हर संडे आपको test देना है इसलिए मैं आप सभी बच्चे के लिए free of cost हर संडे All India test प्रोबाइड कराता है जिसमें हजारों बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं और वहाँ पे आप solution भी देख सकते हैं अपना rank भी चेक कर सकते हैं test submit करने के बाद test का syllabus basic mathematics, vector, rest and motion में motion in 1D, motion in 2D and Newton's law of motion है अगर आपका preparation नहीं है आप फिर भी attempt कीजी क्योंकि हो सकता है 50 questions में से सिर्फ आप 5 questions सही करता हैं लेकिन आपको actually ये पता लगेगा कि आपको और कितना preparation करना है आपको ये पता लगेगा कि questions का level क्या होता है exactly ये वैसा ही test रहेगा जैसा NTA test conduct कराता है सेम उसी टैप के variation match in the following questions assessment based question exactly two copy NTA का ये होता है और हर संडे आपको ये perform करना है यानि अगर आप NEET 2024 के लिए एक serious experience है तो आप जरूर ये exam दीजी पैसे लगने रिए free of cost ये examination होता है नीचे टेलिग्राम का link दिया है इसको join करके रखीए जैसे आपका NEET का test होता है दो बज़े से वैसे ही कल आपका test होगा और ऐसा अगर आप अच्छे से test देते रहे last last तक तो आपका marks improve होगा और आपके selection में बहुत helpful होगा तो ये एक urgent notice था जो मुझे आप सभी बच्चे के साथ सेर करना था कल संडे है टाइम बहुत कम है जल्दी से जल्दी इस वीडियो को फरवाट करना